नू मेवात हिंसा के बाद पलवल में भी हाई अलर्ट जारी कर दिया गया है वहीं पुलिस प्रसाशन द्वारा जिले में अलग-अलग नाके लगाए गए है और शेत्र में शांती व्यवस्था कायम करने के लिए लगातार जिला उपायुक और एस्पी द्वारा अपील की जा रही है प्रदेश भर में प्रसाशन द्वारा 144 लागू कर दी है वहीं एस्पी ने बताया कि पूरे पलवल जिले में वैसत उस्तिती शांति पून है कई जगर से कुछ छोटी मोटी खटनाय निकल कर सामने आई है जिसको लेकर दस FIR भी दर्च की गई है और कुछ शरार्ती तत्व युवकों को हिरासत में भी लिया गया है यहाँ पेर हमने पूरा डिप्लायमेंट कर रखा है कुछ लोगी कट्टा हुए थे हुए और जैसा कि आप देख सकते हैं सभी DSP और हम फोर्स लेकर पेट्रोलिंग कर रहे हैं शांतिवस्ता बनी हुई है और लगातार हमारी जो पेट्रोलिंग पार्टी है सभी के हमाई तरफ से अपील है कि सीपी अबवा पर ध्यानना दे और अपने घरूपर ही रहें ठीक है पुलिस अपने अकाम कर रही है कोई भी अगर कटना होती है उसके बारे में पुलिस को प्रण्स कुछना कि देख सर को लूट पार्ट हुए सहर के अंदर सर बजार को बंद कर रहा गया जब जिस्ति नहीं देखे बजार बंद है और जैसे कि 144 की धार हमारी लगी हुई है प्रसाशन का कहना है कि पुलिस पुरी तरह से सुरक्षा व्यवस्था संभालने में कोई भी कोता ही नहीं बरत रही है सरकार द्वारा तीन एजेंसी यहां पर भेजी गई है ताकि कानून व्यवस्था को सुचारू रूप से कंट्रोल कर सके पुलिस प्रसाशन और साइबर सेल द्वारा पूरी तरह से सोशल मीडिया पर निगरानी रखी जा रही है कोई भी भड़काओ पोस्ट रटिपणी दिखे तो उस पर तुरंत एक्षन लिया जा सके साधी शेत्र के लोगों से अप्वाओं का ध्यान ना देते हुए शान्ति के अपीर की जा रही है पलवल से सत्य खबर के लिए नितिन शर्मा की रिपोप